नमस्कार, welcome to nursingSmart। nursingSmart के यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, बहुत सारी क्वेरीज आ रही हैं AIIMS से AIIMS NORCET के एग्ज़ाम के बाद में कि सर हमारी सैलरी कब तक नहीं बढ़ेगी, कब सर हमारी पहली बार सैलरी बढ़ेगी, एक साल के अगर बढ़ेगी तो एक साल के बाद में कितनी सैलरी बढ़ेगी, दो साल के बाद में कितनी सैलरी बढ़ेगी, ईयरली कितनी सैलरी बढ़ेगी। दोस्तों कुछ एक बच्चे बड़े ही एंजाइटी में हैं, अप्रीहेंसिव हैं कि सर सैलरी दो साल तक बढ़ेगी ही नहीं क्या। तो दोस्तों इन सभी सवालों के जवाब के लिए मैंने सोचा क्यों ना एक छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए बना दिया जाए। तो इसी कंटिन्यूटी में मैंने इस वीडियो को बनाया है दोस्तों, और आपके सारे सवालों के सटीक जवाब होंगे दोस्तों। आइडिया से नहीं होगा कि इतनी सैलरी हो जाएगी जी, कहीं पर भी दोस्तों ऐसा आइडिया नहीं है। मेरे जो वीडियोज हैं वहाँ पर चाहे एजुकेशनल वीडियोज हैं चाहे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज हैं, सब में आपको जो सूचना मिल रही है वो अक्यूरेट सूचना मिलेगी। अगर अकाउंटिंग से रिलेटेड सूचनाएँ हैं तो वो भी एक्यूरेट हैं, अगर एडमिनिस्ट्रेटिव एस्टेब्लिशमेंट से रिलेटेड न्यूज़ हैं जैसे लीव मैटर्स हैं, अदर और मैटर्स हैं, जैसे कि मेरे लास्ट वीडियो में मैंने medical examination on first appointment के बारे में जो डिस्क्राइब किया है, जिसमें प्रेगनेंसी का सबसे बड़ा इस मैटर था, पॉइंट था, तो दोस्तों वो सब सटीक हैं, ठीक है ना। आप इसके बारे में कहीं भी इधर उधर देखने की जरूरत नहीं है कि यार सर ने ये इतना आइडिया बताया, अच्छा इससे तो इतना तो हो ही जाएगा। नो, एकदम एक्यूरेट, पॉइंट वन परसेंट का भी फर्क नहीं मिलेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हम कि एक साल के बाद में आपकी सैलरी क्या होगी AIIMS में। और दोस्तों मैंने एग्जाम्पल लिया है यहाँ पर AIIMS न्यू दिल्ली का। आप बोलोगे कि सर अब इतने सिक्सटीन AIIMS हैं, या मैं DSSSB में रिक्रूटेड हूँ या ESIC में, कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, जो फॉर्मूला बताऊंगा उसके हिसाब से सभी लोग अपनी अपनी सैलरी घर बैठ करके कैलकुलेट से कैलकुलेटर से कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर मैंने ये AIIMS न्यू दिल्ली की दोस्तों मैंने यहाँ पर बेस किसका लिया है, ये न्यू दिल्ली का बेस लिया है दोस्तों, न्यू दिल्ली। यहाँ पर मैंने आपकी बेसिक पे क्या दिखा रखी है, चौवालीस हजार नौ सौ रुपये दोस्तों। ये बेसिक पे हमारी किस हिसाब से है मैं सबसे पहले बता दूं, सेवंथ पे कमीशन जो, अ, 2016 से अप्लाई हुआ है और उसकी पे, पे मैट्रिक्स टेबल है दोस्तों। ये यहाँ पर सभी लोग देख सकते हैं कि ये पे मैट्रिक्स टेबल, और दोस्तों हम इसमें कहाँ पर स्टैंड करते हैं, हम इस पे मैट्रिक्स लेवल सेवन पर जो मैं यहाँ पर हाईलाइट कर रहा हूँ इसमें दोस्तों हम स्टैंड करते हैं। I think सभी को ये क्लियर हो जाना चाहिए। जो मैं यहाँ पर ये हाईलाइट कर रहा हूँ ये हमारी पे मैट्रिक्स टेबल है, पे मैट्रिक्स लेवल सेवन।
इसका मीनिंग क्या है? आपकी बेसिक जो है वो रुपीज चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये दोस्तों, चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये। ये इसके नेक्स्ट जो छियालीस हज़ार दो सौ रुपये लिखा हुआ है, छियालीस दो सौ का मतलब क्या है? नेक्स्ट ईयर आपकी बेसिक एक साल कंप्लीट होने पर आपकी बेसिक जो छियालीस हज़ार दो सौ हो जाएगी। लेकिन वो एक साल कब? केवल जुलाई में दोस्तों, एवरी ईयर इन जुलाई। तो दिस कमिंग जुलाई मतलब जुलाई कौन सा 2021 में क्या आपको ये इंक्रीमेंट मिलेगा क्या? जी नहीं मिलेगा। मैंने पहले भी अपने एक वीडियो में आप सभी लोगों को समझाया है, जिस किसी ने 1 जनवरी तक ज्वाइन कर लिया है, 1 जनवरी 2021 जो लास्ट जिसने ज्वाइन कर लिया है उसको इसी जुलाई, जुलाई कौन सी जुलाई, 1 जुलाई 2021 जो प्रेजेंट रहेगा अपने ऑफिस में, डे ऑफ की बहुत बात है तो अलग है, अदरवाइज किसी भी तरीके की छुट्टी पे नहीं रह सकता। जिन्होंने 1 जनवरी 2021 तक ज्वाइन कर लिया उन्हें इसी 1 जुलाई 2021 को उसकी जो बेसिक है वो कितनी हो जाएगी दोस्तों, छियालीस हज़ार दो सौ रुपये हो जाएगी। समझ पा रहे हैं दोस्तों, उसकी बेसिक हो जाएगी छियालीस हज़ार दो सौ रुपये। तो मैं आपको वापस पुरानी स्क्रीन पे लेकर के चलता हूँ। यहाँ पर ये बेसिक जो है आपकी क्या हो जाएगी, छियालीस हज़ार दो सौ रुपये। कब बता रहा हूँ, अब अगर आप AIIMS NORCET का एग्जाम्पल लेते हैं तो इस जुलाई में नहीं होगी, ये जुलाई कब 2022 में होगी आपकी बेसिक कितनी, छियालीस हज़ार दो सौ रुपये। क्या फ़र्क पड़ेगा इससे, तो ये तेरह सौ रुपये का डिफरेंस है दोस्तों, बहुत फ़र्क पड़ेगा। ये आपका जो डियरनेस अलाउंस है ये इसी के आजू बाजू मैंने पहले ही बताया, इसी के हिसाब से कैलकुलेट हो रहा है। तो क्या होगा, और उस समय जुलाई 2022 में दोस्तों आपका डीए देखो इस जुलाई 21 में डीए जो है वो जो फ्रीज हो रखा वो रिलीज हो जाएगा। इस जुलाई 21 में लगभग 31% आपका डीए होगा। कितना होगा दोस्तों, 31%। और अगली जुलाई 2022 तक, मतलब जुलाई 2022 तक ये डीए मिनिमम आप मानकर चलिए 36 से 37% तक हो जाएगा। 3% डीए तो जो है वो लगभग कम से कम बढ़ ही जाता है एवरी सिक्स मंथ्स में। तो ये 36% भी अगर मैं इसको मान के चलूँ, 36% भी, तो ये क्या हो जाएगा, ये किसका होगा, ये आपके छियालीस हज़ार दो सौ की बेसिक का होगा दोस्तों। तो छियालीस हज़ार दो सौ की बेसिक का अगर आप 36% अगर निकालते हैं, कैलकुलेट करते हैं, तो ये कितना आ जाता है दोस्तों। ये डीए जो है मैं कहाँ लिख दूँ, यहाँ लिख देता हूँ, ये आ जाएगा सोलह हज़ार छः सौ बत्तीस रुपये। ये 36% के हिसाब से मैंने लिखा है दोस्तों। आप बोलोगे सर इसका क्या किसी सिटी के हिसाब से फ़र्क पड़ता है क्या? नहीं, जैसे आप दिल्ली में, दिल्ली AIIMS में जॉब कर रहे हैं, जैसे रायबरेली है, जैसे ऋषिकेश में या तेलंगाना है, बीबी नगर में, कहीं पर भी हो, ये डियरनेस अलाउंस जो है आपका जुलाई 2022 में ये हो जाएगा। जिन लोगों का इंक्रीमेंट इसी साल में, इसी जुलाई 21 में अगर लगना है, मान लीजिए जुलाई 21 में लगना है, तो उनका डीए किसके हिसाब से कैलकुलेट होगा, लगभग 31% के हिसाब से कैलकुलेट होगा।
बेसिक क्या रहेगी? बेसिक यही रहेगी चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये। और डीए कितना? इकतीस परसेंट। तो ये लगभग कितना हो जाएगा? लगभग लगभग नहीं दोस्तों, अगर इकतीस परसेंट होता है तो तेरह हज़ार नौ सौ उन्नीस रुपया होगा दोस्तों। क्लियर है? अब मैं टोटल कैलकुलेशन आपको जो लास्ट इमोलमेंट्स जो है दोस्तों वो कैलकुलेट करके नहीं बताऊंगा, ठीक है ना। ये तेरह हज़ार नौ सौ उन्नीस रुपये हो जाएगा। क्या आपका डीए जुलाई इसी इक्कीस में, अगर जिनको जिन्होंने कब तक एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस को जिन्होंने ज्वाइन कर लिया, DSSSB में काफ़ी लोगों ने ज्वाइन किया है एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से पहले पहले, एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस या उससे पहले पहले। क्या हाउस रेंट पर भी कोई फ़र्क पड़ेगा क्या? यस, दिल्ली के कॉन्टेक्स्ट में बता रहा हूं दोस्तों, ये हाउस रेंट कब, अब हम अगर एक साल के बाद की सैलरी जोड़ रहे हैं, और कब की सैलरी जोड़ रहे हैं दोस्तों, अभी आप ये लीजिएगा, हम जुलाई दो हज़ार बाईस की सैलरी देख रहे हैं दोस्तों। बेसिक क्या हो गया आपका? छियालीस हज़ार दो सौ रुपये। उसके हिसाब से हमने हमने डीए कितना निकाल दिया आपका, यहाँ पर डीए कितना कैलकुलेट किया था हमने, ये रहा सोलह हज़ार छः सौ बत्तीस रुपये। अब house rent allowance, house rent allowance दोस्तों अभी जो कैलकुलेशन चल रही है वो चौबीस परसेंट के हिसाब से, डीए सॉरी डीए पच्चीस परसेंट या पचास परसेंट हो जाएगा, तो आपका हाउस रेंट जो फिलहाल चौबीस परसेंट है ये सत्ताईस परसेंट कब होगा? जब डीए पच्चीस परसेंट हो जाएगा। तो दोस्तों सोच लीजिए, फिलहाल हो चुका है लेकिन डीए फ्रीज है इसलिए नहीं मिल रहा, और जब कभी भी डीए पचास परसेंट हो जाएगा तो ये तीस परसेंट हो जाएगा। तो आपको जुलाई दो हज़ार बाईस में हाउस रेंट अलाउंस जो है वो सत्ताईस परसेंट के हिसाब से मिलेगा। किसका सत्ताईस परसेंट? बेसिक का सत्ताईस परसेंट। अगर आप अपनी बेसिक का सत्ताईस परसेंट निकालते हैं तो कितना आता है? बारह हज़ार चार सौ चौहत्तर रुपये आता है दोस्तों। कितना आता है? बारह हज़ार चार सौ चौहत्तर रुपये। ट्रांसपोर्ट अलाउंस पे कोई फर्क पड़ेगा क्या? नहीं, ऐसा का ऐसा ही रहेगा। इस डीए और टीए पे फर्क पड़ेगा? यस, फर्क पड़ेगा। क्या फर्क पड़ेगा जी? डीए कितना आपने कैलकुलेट किया है? छत्तीस परसेंट कैलकुलेट किया है। तो किसका? छत्तीस सौ का छत्तीस परसेंट, छत्तीस सौ का छत्तीस परसेंट दोस्तों बारह सौ छियानवे रुपये हो जाएगा दोस्तों। ये जो है बारह सौ छियानवे रुपये, सॉरी, ठीक है। नर्सिंग अलाउंस पे कोई फर्क पड़ेगा क्या दोस्तों? नहीं पड़ेगा। क्या फ्यूचर में पड़ेगा? यस, जिस दिन डीए पचास परसेंट हो गया दोस्तों, जिस दिन डियरनेस अलाउंस ये पचास परसेंट हो गया, उस दिन आपका नर्सिंग अलाउंस पच्चीस परसेंट से बढ़ जाएगा। मतलब समझ में आया दोस्तों आपको? मतलब उस दिन आपका नर्सिंग अलाउंस जो है वो अट्ठारह सौ रुपये प्लस होकर के कितना हो जाएगा? नौ हज़ार रुपये हो जाएगा। एक अब लोगों की क्वेरी आ जाएगी सर ये कब तक हो जाएगा? तो दोस्तों आपका डीए जो है वो छत्तीस परसेंट हम कब बता रहे हैं, कब बता रहे हैं? जुलाई दो हज़ार बाईस के अंदर बता रहे हैं। तो लगभग साल भर के बाद में आपका दस परसेंट सॉरी छः परसेंट के करीब में, और उसके एक साल के बाद में और छः परसेंट के करीब में। तो दोस्तों समझ लीजिए कि 24 के लास्ट तक आपका जो ये नर्सिंग अलाउंस है 2024 के लास्ट तक ये जो नर्सिंग अलाउंस है आपका लगभग नौ हज़ार रुपये हो जाएगा। ड्रेस अलाउंस पे कोई फर्क पड़ेगा क्या? यस, सेम ऐसे ही यूनिफॉर्म अलाउंस पे भी फर्क पड़ेगा, जिसको ड्रेस अलाउंस बोलते हैं। पचास परसेंट जैसे ही डीए पहुंचेगा उसी समय में आपका ड्रेस अलाउंस जो है वो भी पच्चीस परसेंट से बढ़ जाएगा। कितना बढ़ेगा? चार सौ पचास रुपये और बढ़ जाएगा, बारह सौ पचास हो जाएगा। दोस्तों ये आपकी सैलरी का इंक्रीमेंट है इस तरीके से। आई होप आप लोग समझ रहे होंगे। हर एक साल अब आपके उसके नेक्स्ट ईयर क्या हो जाएगा जी, नेक्स्ट ईयर क्या हो जाएगा, आपकी बेसिक जो है अब उसके अगले साल कितनी चली जाएगी। मीन्स ये तो मैंने पहले साल की सैलरी बताई है दोस्तों आपको। अगले साल आप इस टेबल को फॉलो करते रहिएगा दोस्तों। ये जो हमने टेबल दिखा रखी है यहाँ पर, ये हम इसमें हैं, इस पे मैट्रिक्स लेवल सेवन पर हैं, तो ये अभी आपकी स्टार्ट बेसिक है, ये नेक्स्ट ईयर की बेसिक है, ये उसके ये जुलाई 2022 की बेसिक हो जाएगी। जिनके अगर इस साल में पूरा एक साल हो रहा है, मतलब एक जनवरी पहले ज्वाइन कर लिया तो छियालीस हज़ार दो सौ अभी मिल जाएंगे, और उसके नेक्स्ट ईयर छियालीस हज़ार छः सौ है, उसके नेक्स्ट ईयर उनचास हज़ार है। दोस्तों ये बेसिक आगे क्या होगा, क्या ऐसे चलता रहेगा क्या? नहीं दोस्तों, एक तो दस साल कंप्लीट करने पर आप जंप करके इस, इस वाले टेबल में पहुंच जाओगे, पे मैट्रिक्स लेवल आठ पर पहुंच जाओगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले ही कुछ अलग हो जाएगा। क्या जी, 2026 में नेक्स्ट पे कमीशन ड्यू है, नेक्स्ट सेंट्रल पे कमीशन जो है वो ड्यू है, इसकी रिपोर्ट ड्यू हो जाएगी कब, 2026 में। मीन्स आपकी पेज है जो ये रिवाइज हो जाएंगी, कितनी हो जाएंगी। अब आप बोलोगे साहब, कई लोग बोलते हैं, वो मैंने कॉर्पस पे बात करी थी, एनपीएस पे, न्यू पेंशन स्कीम में, सॉरी नेशनल पेंशन स्कीम में, तो मैंने आठ दस करोड़ का कॉर्पस बता दिया, लोग बोल गए कि सर ये क्या बता रहे हो, इतना तो कोई पैसा मिलता है क्या? दोस्तों उस समय कुछ नहीं है पैसा ना, आप जब रिटायर हो गए तीस पैंतीस साल के बाद में पैसा इतना कुछ भी नहीं है, ठीक है। पहली चीज़ तो ये, तो मैं अभी से ये आपको चीज़ बता दूं कि भाई आपकी ये बेसिक कितनी हो जाएगी। तो दोस्तों मैं आपको पहले ही बता देता हूं कि आपकी छः दो हज़ार छब्बीस में बेसिक जो है वो नॉर्मल में ठीक पे कमीशन से पहले ये आपके लगभग छः साल की सर्विस हो चुकी होगी, लगभग बावन हज़ार रुपये की सर्विस बेसिक होगी दोस्तों आप लोगों की, फिफ्टी टू थाउजेंड की बेसिक होगी। और ये बेसिक अचानक से उस समय के बाद में कि लगभग कितनी हो जाएगी, लग, कम से कम बता रहा हूँ, इससे कम होगी नहीं होगी, मेरी बात को नोट कर लेना, एक लाख पैंतीस हजार रुपये आपकी ये बेसिक हो जाएगी उस दिन। सर फिर तो डीए वगैरह नहीं, डीए जीरो से कैलकुलेट होगा उस दिन, वहाँ पर डीए जो है जीरो से कैलकुलेट होगा। आपकी बेसिक जो है वो एक लाख पैंतीस हजार रुपये मैंने मिनिमम बता दिए, जिसको नहीं मिले छः साल बाद में मेरे से बात कर लेना, मैं यही हूँ, ठीक है ना। तो उसके हिसाब से सारी कैलकुलेशंस होंगी। फिर डीए का कैलकुलेशन होगा कि शुरू में जीरो परसेंट आ जाएगा, हाउस रेंट पर हाउस रेंट अलाउंस जो है वो कैलकुलेट होगा, आपका नर्सिंग अलाउंस जो है वो भी उस एक कॉमन फैक्टर होगा, उससे मल्टीप्लाई होकर के वो भी बढ़ जाएगा।
कितना हो जाएगा आज के इससे डबल मान करके चल लीजिए, मतलब डबल से भी ज़्यादा, लगभग पंद्रह हज़ार रुपये करीब हो जाएगा। आपका यूनिफॉर्म अलाउंस भी लगभग डबल हो जाएगा, लगभग चार हज़ार रुपये के करीब हो जाएगा दोस्तों। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आप लोगों को मैं यहाँ पर शेयर करना चाह रहा था, ठीक है। ये तो सैलरी कैलकुलेशन की आप लोगों की बात हो गई। दूसरी चीज़, अगर कहीं पर आप बोलते हैं सर प्रमोशन हो गई तो, तो प्रमोशन अगर हो गई तो मतलब आप इस जंप करके आप इस वाले लेवल पे आ गए, आठवें लेवल पर आ गए, मतलब आठ, उसमें आपको एक इंक्रीमेंट का बेनिफिट मिलेगा बस, केवल एक इंक्रीमेंट का। जो मैं दस साल की बात कर रहा हूं दोस्तों, वो क्या स्कीम है, एम ए सी पी। क्या होता है, modified assured career progression, progress. तो ये क्या चीज़ होती है, एवरी टेन ईयर, स्टेट्स में अलग अलग है, किसी स्टेट में आठ साल पे मिल जाता है, राजस्थान में नौ साल पर है, सेंट्रल गवर्नमेंट में दस साल पर है M A C P. Every ten year आपकी अश्योर्ड कैरियर प्रोग्रेस होनी है, मीन्स आपको फिनेंशियल बेनिफिट एक ये मिलना है दोस्तों। दोस्तों कुछ और भी रह गया हो तो माफ़ी चाहता हूँ, कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ लीजिएगा अपने सवाल कि सर ये बेनिफिट आपने नहीं बताया है और आपने टोटल इमोलमेंट्स तो बताए नहीं है। अब आप अपनी अपनी सैलरी कैलकुलेट कर लीजिएगा, मैंने तो बता दिया आपको, जो कंडीशंस हैं वो दिमाग में रखना, जो मैंने उससे मत चूक जाना कि अब की बार कोई अभी AIIMS ज्वाइन करने वाला इसी जुलाई में अपना इंक्रीमेंट वो मैच कर ले, नहीं जी, ये आप लोगों की बेसिक तो जो AIIMS NORCET 2020 में सेलेक्ट हुए हैं ये बेसिक आपको जुलाई 2022 में मिल पाएगी। जो लोग DSSSB में सेलेक्ट हुए हैं अभी और वो मेरा वीडियो देख रहे हैं और जिन्होंने एक जनवरी के पहले, इस एक जनवरी या एक जनवरी के पहले, एक जनवरी वाला भी एलिजिबल है, इसमें कोई क्वेश्चन <laughs> ना करे मेरे से, यस I am sure, और मैं आपको गारंटी से कह रहा हूं, जिसने एक जनवरी 2021 को ज्वाइन कर लिया है उसका next date of increment, date of next increment वो एक जुलाई 2021 ही है उसकी। एक बड़ा क्वेरी आती है कि सर क्या जुल-, एक जुलाई वाले दिन जिस दिन इंक्रीमेंट डे होता है, इसको आजकल लोग इंक्रीमेंट डे के नाम से सेलिब्रेट करने लगे हैं, क्या इस दिन प्रेजेंट होना जरूरी है? यस, प्रेजेंट होना जरूरी है। फिर आपकी क्वेरी आ जाएगी कि सर एक जुलाई को मैंने तो, जो एक जुलाई के पहले क्या होती है भाई, तीस जून होती है, गणित थोड़ी कमजोर है भाई, तीस जून होती है, तीस जून को सर नाइट ड्यूटी थी मेरी, ठीक है ना, और लास्ट नाइट ड्यूटी थी, और एक जुलाई को सर मेरा तो नाइट ऑफ पड़ गया जी, ठीक है ना, और डे ऑफ जिसको आप जो भी नाइट ऑफ बोलो डे ऑफ बोलो, तो सर मेरा इंक्रीमेंट नहीं लगेगा क्या? नहीं जी, आपका इंक्रीमेंट हंड्रेड परसेंट लगेगा। आप किसी भी तरीके की छुट्टी पर नहीं होने चाहिए। एक जुलाई के दिन आपकी सी एल, कोई मेडिकल या ई एल या सी सी एल, इस पर प्रोसीड नहीं होने चाहिए आप लोग, ठीक है ना, तो आपका इंक्रीमेंट लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अगर एक जुलाई को संडे आ गया तो क्या हुआ, तो भी लगेगा जी, सभी की छुट्टी है, आप चाहे काम पर हैं, हम तो ट्वेंटी फोर आवर्स काम पर रहते हैं, तो कोई इशू नहीं है।
तो दोस्तों मैंने आपको सारी चीज़ें यहाँ पर बता दी हैं। एक चीज़ें और बता देता हूँ दोस्तों, ये जो बड़ा कंसर्न है लोगों का कि बार बार बोलते हैं सर पेंशन नहीं मिलेगी क्या? अरे पेंशन मिलेगी भाई, वो पेंशन का तरीका बदल दिया है गवर्नमेंट ने। आप ऐसे मत समझिए कि आपको पेंशन नहीं मिलेगी। Yes you will get pension, और पेंशन का जो तरीका है वो बदल दिया है गवर्नमेंट ने। क्या तरीका कर दिया है, ये कॉन्ट्रीब्यूटरी पेंशन स्कीम हो गई है। नेशनल पेंशन स्कीम जो है वो कॉन्ट्रीब्यूटरी पेंशन स्कीम है। इसमें आपका ही पैसा कटेगा, आपको गवर्नमेंट देगी भी। ये पैसा कैसे आए, बावन सौ तिरपन रुपये जो है आपके पहले दिन कैसे कटेंगे, ये देखिए आप यहाँ पर बेसिक और ये प्लस डीए, इन दोनों को जोड़ दीजिए, इसका टेन परसेंट निकालिए, ये तो आपका गवर्नमेंट काट लेगी। फिर इस बेसिक प्लस डीए का चौदह परसेंट मिला करके गवर्नमेंट इसमें मिला देगी आपका, और ये तीन कंपनियों में डाल दिया जाएगा उठा करके, ठीक है ना, जो कि पीएफआरडी अप्रूव्ड कंपनियां हैं, उसको भी आप ही ऑप्ट करोगे, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से आप लोगों की पेंशन बनेगी और ये आपको जो पूरा कॉर्पस बनेगा, ये रिटायरमेंट पे आप इसमें से मैक्सिमम साठ परसेंट निकाल सकते हो, वो आप पे डिपेंड करता है निकालना नहीं निकालना, निकाल सकते हो। फोर्टी परसेंट से एन्युटी पेंशन बनेगी आपकी, ठीक है ना, जो कि लगभग कम से कम सात से आठ परसेंट आपको इंटरेस्ट के साथ में वो मिलेगा वो आपको, ठीक है। तो दोस्तों ये सब कुछ था इसके बारे में, और कोई किसी का स्टिल अगर कोई क्वेश्चन रह जाता है तो आप बेझिझक विदाउट एनी हेजिटेशन, दोस्तों हमारी टीम है ना पूरी डेडिकेटेड है प्रोफेशन के लिए, ठीक है ना, और आप कभी भी किसी भी तरीके का क्वेश्चन, ऐसा नहीं ये इसका मीनिंग को थोड़ा मतलब अलग मत ले लीजिएगा, प्रोफेशनल जो क्वेश्चन हो आपका वो आप हमसे कभी भी रेज कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में जा करके, हमारे WhatsApp नंबर पे कहीं पर भी। और दोस्तों साथ में यहाँ पर मैंने अपना वेबसाइट दिखा रखा है, ज़रूरी नहीं है कि सभी लोगों के पास में मतलब ये चीज़ वीडियो देख रही हूँ या हर चीज़ के लिए मैं वीडियो बना ही दूँ, कोशिश पूरी रहेगी। इस वेबसाइट को हम अपग्रेड कर रहे हैं और अभी भी काफ़ी कुछ चीज़ें हैं दोस्तों, इसमें आप जाकर के विजिट कीजिएगा nursingSmart डॉट ओ आर जी। और मैंने सी सी एल से रिलेटेड ऑर्डर्स डाल रखे हैं, सी एल से रिलेटेड, ई एल से रिलेटेड ऑर्डर्स डाल रखे हैं दोस्तों, जो ताकि आप उनसे अपडेटेड रहें, ताकि आप लोग भी अपने आप को मतलब इस मामले में कॉन्फिडेंट बना पाओ कि जब कभी क्लेरिकल के किसी क्लेरिक के सामने खड़े हों ऑफिस में अपने एस्टेब्लिशमेंट में, तो आप कॉन्फिडेंस से बोल पाओ जी नहीं जी ऐसा है जी। एल टी सी रिलेटेड मैं सब कुछ इसमें अपडेट करूंगा दोस्तों आने वाले समय में। Thank you, thanks a lot for watching video. बने रहिए nursingSmart यूट्यूब चैनल के साथ में। Thank you.